Hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? तो फ्रेंड, अगर आप व्हीकल ड्राइव करते हो तो आपने सिग्नल भी कभी ना कभी क्रॉस तो किया ही होगा। और फ्रेंड, आपको ये भी पता होगा कि हर एक सिग्नल के ऊपर एक सिग्नल कैमरास होते हैं, जिससे कई बार आपका चालान भी हुआ होगा। लेकिन क्या फ्रेंड आपको एक्चुअली पता है कि वो आपका चालान किस तरह से इशू करते हैं, आखिर इसका प्रोसेस क्या होता है, क्या ये आपको एक्चुअल में पता है? अगर नहीं पता है तो आप आज बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। आज के वीडियो में मैं आपको सारा डिटेल इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ कि जो सिग्नल कैमरास होते हैं कि वो violators को किस तरह से डिटेक्ट करते हैं और उनका चालान इशू करते हैं। सो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो बिल्कुल एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको एक एक इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल सके। सो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, मैं सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि आप किसी भी सिग्नल पर विजिट करो, हर एक सिग्नल पर आज के डेट में कैमरास आपको देखने को मिलते हैं, जिसे आप सिग्नल कैमरास भी कहते हो। अब बात करते हो कि वो कैमरास किस तरह से वर्क करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड, वो कोई नॉर्मल एक CCTV कैमरास नहीं है कि सिर्फ वो रोड की जो फुटेज है उसे रिकॉर्ड कर रहे हैं। बेसिकली वो जो कैमरास होते हैं वो एआई कैमरास होते हैं, मीन्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैमरास होते हैं। अब वो भी बताऊंगा किस तरह से वर्क करते हैं और आखिर ये होता क्या है। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है फ्रेंड, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो कैमरास होते हैं वो एक तरह से आप कह सकते हो स्मार्ट कैमरास है, और ये जो कैमरास होते हैं वो एक सेंट्रलाइज सर्वर से कनेक्ट होते हैं। अब एआई कैमरा किस तरह से देखता है वो सबसे पहले आप समझिए। हर एक सिग्नल पे एक स्टॉप लाइन होती है। अब एआई कैमरा क्या करता है, जो स्टॉप लाइन होती है उसके ऊपर एक रेड लाइन खींच देता है, या फिर उनके जो सिस्टम के अंदर जो स्टॉप लाइन होती है उसके ऊपर एक रेड लाइन खींची हुई देखने को मिलती है, जो कि मैं आपको इमेज में भी दिखाता हूं। अब ये जो रेड लाइन है वो एक तरह से रेफरेंस लाइन होती है, मीन्स यहां से ये जो वॉयलेटर है उसे डिटेक्ट किया जाता है। अब जो रेड लाइन है, अगर बहुत सी व्हीकल ऐसी होती है जो कि स्टॉप लाइन के आगे आकर रुकती है सिग्नल पर, बहुत सी ऐसे होती है जो स्टॉप लाइन के ऊपर आकर रुकती है, और बहुत सी व्हीकल ऐसी होती है जो स्टॉप लाइन के पीछे आकर रुकती है। तो सबसे पहले वो ये डिटेक्ट करता है कि जो स्टॉप लाइन है, जो रेड कलर की लाइन है, उसके आगे कौन-कौन सी व्हीकल पार्क है और कौन-कौन सी व्हीकल आकर रुकी है। अगर कोई भी व्हीकल आकर रुकी है तो सबसे पहले तो वो उस व्हीकल की नंबर प्लेट जो है उसे कैप्चर करता है, उसकी डिटेल इंफॉर्मेशन निकालकर जो सेंट्रलाइज सर्वर होता है जो कि कनेक्ट होता है traffic control room पे, वहां उसे फॉरवर्ड करता है, वहां तक उसे भेजता है विथ प्रूफ, वीडियो के साथ भी और फोटो के साथ, दोनों ही प्रूफ के साथ जो सेंट्रलाइज सर्वर है, जो यानी traffic control room है, वहां तक उसे भेजता है। अब बहुत सी व्हीकल ऐसी होती है जो कि लाइन के पीछे होती है। अब लाइन के पीछे व्हीकल है तो मींस वो एक तरह से रूल फॉलो कर रहे हैं, बट एआई कैमरा ऐसा वर्क करता है, अगर कोई व्हीकल लाइन के पीछे भी है तो उन्हें भी एआई कैमरा डिटेक्ट करता है। अब क्या डिटेक्ट करता है वो सबसे पहले आपको बताता हूँ। आपने फ्रेंड बहुत से टाइम देखे होंगे कि सिग्नल के ऊपर बहुत सा ट्रैफिक एक साथ रुका हुआ होता है। तो अब जितना भी ट्रैफिक है, सबसे पहले एआई कैमरा ये डिटेक्ट करेगा कि जो भी टू व्हीलर है वो पर्सन ने हेलमेट पहना है या नहीं। अगर कोई पर्सन ने हेलमेट नहीं पहना है और वो लाइन से पीछे भी है तो उस केस में उस व्हीकल का नंबर कैमरा नोट करता है और सेंट्रलाइज सर्वर में भेज देता है। मीन्स वो एक तरह से वायलेशन कर रहा है अगर आपने हेलमेट भी नहीं पहने हो, भले ही आप स्टॉप लाइन के पीछे क्यों ना हो। इसके अलावा कोई फोर व्हीलर है, उसने सीट बेल्ट पहना है या नहीं, वो भी एआई कैमरा डिटेक्ट करता है। अब जितनी भी वायलेशन और जितनी भी चीज़ें डिटेक्ट हुई है, साथ साथ प्रूफ के साथ, फोटो और वीडियो के साथ, वो सेंट्रलाइज सर्वर के थ्रू जो traffic control room होता है वहां तक भेज दिया जाता है। और फ्रेंड एक बहुत बड़ा आपके माइंड में ये क्वेश्चन ये आ रहा होगा कि जो कैमरास होते हैं वो डायरेक्टली हमारे Challan इशू कर देता है। अगर फॉर एग्जांपल हमने कोई वायलेशन किए हो, फॉर एग्जांपल हेलमेट नहीं लगाया है या फिर सीट बेल्ट नहीं लगाया है या फिर जो स्टॉप लाइन है उससे आगे हमने अपनी व्हीकल रोक दिए है, तो क्या जो कैमरा है वो डायरेक्टली हमारा Challan उसी टाइम इशू कर देता है? तो फ्रेंड ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फ्रेंड हो सकता है कैमरा से भी मिस्टेक हो जाए, इसलिए जो भी प्रूफ के लिए जो फोटो आपकी ली जाती है या फिर जो भी आपका वीडियो प्रूफ आपका कैप्चर किया जाता है वो एक सर्वर के थ्रू कंट्रोल रूम में जाता है और वहां पे जो भी पर्सन बैठा हुआ है वो मैनुअली चेक करता है कि जो सिस्टम में जो डाटा हमें मिला है वो करेक्ट है भी या नहीं। मीन्स कैमरा डायरेक्टली Challan इशू नहीं कर सकता है। बहुत से टाइम ये भी चांसेस है कि वो कैमरा में कोई मिस्टेक हो जाए या गलत Challan भी वो इशू कर दे, इसलिए सबसे पहले मैनुअल चेक होता है। मीन्स जो भी डाटा कंट्रोल रूम में मिलता है वो सबसे पहले मैनुअली कोई पर्सन चेक करता है क्या ये चीज़ सही भी है या नहीं। अब कोई डाटा अगर कंट्रोल रूम में आया है कि एक्स वाई जेड जो भी पर्सन है उसने हेलमेट नहीं पहना है, तो कंट्रोल रूम सबसे पहले ये चेक करता है कि क्या ये सही एक्चुअल में सही है या नहीं। अगर सही में दिख रहा है कि ये पर्सन ने हेलमेट नहीं पहना है तो उसके बाद उस व्हीकल का नंबर चेक किया जाता है। बहुत से टाइम फ्रेंड ऐसा भी हो सकता है कि अगर कोई बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक है तो आपके व्हीकल का जो नंबर है वो नोट नहीं हुआ हो। ऐसे कंडीशन में बहुत से Challan जो है वो पेंडिंग में चले जाते हैं और बहुत से टाइम ऐसे Challan जो है वो इश्यू होते ही नहीं है, बिकॉज ऐसे Challan को काफी ज्यादा डिटेल में मैनुअली चेक करना पड़ता है, लेकिन जो वायलेशन डायरेक्टली दिख रहा है उसे इशू कर दिया जाता है। इसलिए फ्रेंड जो सिग्नल पे जितने भी Challan होते हैं वो सबसे पहले कंट्रोल रूम में मैनुअली चेक किए जाते हैं, क्योंकि अगर फ्रेंड डायरेक्टली कैमरा Challan कोई इशू कर दे और अगर वो रॉन्ग Challan निकल जाए देन उसमें भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है और ऐसे कंडीशन में बहुत सी कंप्लेंट्स भी आ सकती है। इसलिए जो भी सिग्नल पर Challan होता है उसे मैनुअली चेक किया जाता है, देन तभी आपका Challan इशू किया जा सकता है। तो ये चीज़ तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे कि Signal Camera से Challan किस तरह से इशू होता है और क्या इसका प्रोसेस होता है। अगर आपको आज तक यही लगता था कि Challan कैमरास जो है वो डायरेक्टली आपकी फ़ोटो खींचकर Challan इशू कर देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहले मैनुअली चेक किया जाता है, देन तभी आपका Challan जो है उसे इशू किया जाता है। तो आशा करता हूँ आज का वीडियो आपका अच्छा लगा होगा, इन डिटेल में अच्छे से समझ भी गया होगा। अगर कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी अदर, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।